हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में जो रिक्रूटमेंट आई है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। किस किस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो अथवा नहीं, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आपको मैं बता दूं, आखिरी डेट इसकी 1 अप्रैल तक है। You have sufficient time to apply, आपके पास काफ़ी समय है। तो चलिए एक एक करके सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो लोग भी पहली बार चैनल पे आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। दूसरी बात, आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हो उस स्थान का नाम जरूर लिखें, ताकि जब भी आपके घरों के आसपास से रिक्रूटमेंट आए उसकी सूचना मैं आपको समय रहते दे पाऊँ, ताकि आप ऑन टाइम जो है अप्लाई कर पाओ। तो चलिए सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे, आगे बढ़ेंगे। और टेलीग्राम पे, आई रिपीट, टेलीग्राम पे आपको जो है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की PDF free of cost available करा दी जाएगी। तो चलिए ओपन कर लेते हैं इस पीडीएफ को और जो डिटेल वगैरह आई है वो मैं आपके साथ साझा कर देता हूं। सबसे पहले देख लो, फुल टाइम टीचर की रिक्रूटमेंट है गणित के लिए। पीसीएम यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वाले ग्रुप से कलर चेंज कर लेता हूं ताकि आप अच्छे से इसे देख पाओ। अब देखिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ जिन लोगों ने कर रखा है वही इसे अप्लाई कर सकेंगे। एक पोस्ट है, 25 से 45 वर्ष के बीच अगर आप हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। बाईस हज़ार रुपये पर मंथ आपको मिलेगा। बीएड की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, बीटीसी यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकता है। दूसरी बात, पीसीएम के साथ बीएड, इसके अलावा सी टेट का या फिर किसी भी टेट का आपने जो है पेपर 2 क्लियर कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हो। अब बोलोगे किसी भी टेट का, यानी कि किसी भी स्टेट टेट का अगर आपने पेपर 2 क्लियर किया है, यू आर एलिजिबल। आगे देखिए, साइंस टीचर की रिक्रूटमेंट है, सेम चीज़ें यहाँ भी रहेगी, लेकिन जेड बी सी यानी कि जूलॉजी, बॉटनी एंड केमिस्ट्री से जिन लोगों ने ग्रेजुएशन किया है वही अप्लाई कर पाएंगे। और वाइस वर्सा बी एड की जरूरत होगी यहाँ पे। एंड आफ्टर that आपके पास सी टेट का पेपर 2 क्वालिफाई होना जरूरी है। आगे देख लेते हैं, और सैलरी सेम रहेगी। आगे देख लेते हैं, फिजिकल एजुकेशन टीचर की रिक्रूटमेंट है। बीपी एड जिन लोगों ने किया है वही अप्लाई कर सकते हैं। 25 से 45 साल जिनकी उम्र है वो अप्लाई कर सकते हैं। अंठानवे सौ रुपये पर मंथ आपको यहाँ पे दिया जाएगा। लेखाकार यानी कि अकाउंटेंट की रिक्रूटमेंट है, इसके लिए भी उम्र सीमा 25 से 45 ही रखी गई है। ग्यारह हज़ार रुपये पर मंथ आपको दिया जाएगा। एमएस ऑफिस का ज्ञान होना जरूरी है। अगर ग्रेजुएशन आपने जो है वाणिज्य यानी कि कॉमर्स से करा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मुख्य रसोईया, सहायक रसोईया की भी रिक्रूटमेंट आई हुई है। अगर आप खुद से जो है विज्ञापन देखना चाहते हो, दिए गए वेबसाइट पे जाइए, खुद से जो है आप वहां पे आपको रिक्ति की सूचना मिल जाएगी। आगे देख लेते हैं कुछ डिटेल्स। तो देखो, चालीस चालीस रुपए का डाक टिकट जो है आप देखो, एक बहुत बड़ा लिफाफा लोगे, बहुत बड़ा मतलब जिसमें कि मैं और आप आ जाएं ऐसा नहीं, इतना बड़ा लिफाफा लेना जिसमें आपके सारे डॉक्यूमेंट और दो लिफाफा इसके अंदर आना चाहिए। और दो छोटे-छोटे लिफाफे के अंदर आपका एड्रेस, साथ में चालीस रुपए का जो है डाक टिकट, यहाँ भी चालीस रुपए का डाक टिकट आपको चिपकाना जरूरी है। याद रखिएगा, ये रहा एप्लीकेशन का फॉर्मेट, इसे अच्छे से भरना है and you have to apply. अब कुछ और चीज़ों को मैं बता देता हूँ। आप फॉर्म के ऊपर में जो है जिस सब्जेक्ट के लिए जो है अप्लाई कर रहे हो वो आप जरूर लिख दें। जैसे कि अगर मैं मैथ्स टीचर के लिए अप्लाई कर रहा हूँ तो I will write here maths, ठीक है। और बगल में आप कैटेगरी लिख दोगे तो और अच्छा रहेगा। यू आर यानी कि जनरल वाले यू आर लिखेंगे, ओबीसी वाले ओबीसी लिखेंगे, एससी वाले एससी लिखेंगे, एसटी वाले एसटी लिखेंगे, तो उनको जो है कैटेगराइज करने में दिक्कत नहीं आएगी। दूसरी बात आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग किसी भी हाल में इनकम्प्लीट जो है इस फॉर्म को नहीं भेजना, अदरवाइज ये रिजेक्ट कर देंगे। दूसरी बात, किसी भी हाल में साधारण डाक से।